दोस्तों, आज के समय में बड़ों से लेकर बच्चों को जरूरी पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। इसे पूरा करने में रागी आपकी मदद कर सकता है। आइए जानते हैं इसके बारे में सब कुछ। रागी एक बेहद खास सुपरफूड है, जो आपकी सेहत के लिए कई रूपों में फायदेमंद होता है। वहीं ये बच्चों की सेहत के लिए भी बेहद कारगर साबित हो सकता है। इसमें कई ऐसे महत्वपूर्ण पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो सेहत के लिए बेहद आवश्यक होते हैं। ऐसे में इसे स्प्राउट कर आप उसकी गुणवत्ता को और ज्यादा बढ़ा सकती हैं। वहीं बच्चों की डाइट में इन्हें शामिल करना है तो आप रागी स्प्राउट्स को पाउडर कर इसे बच्चों को भी दे सकती हैं। आज के समय में बड़ों से लेकर बच्चों को जरूरी पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। इसे पूरा करने में रागी आपकी मदद कर सकता है। रागी की गुणवत्ता को ध्यान में रखते हुए आज प्रो लाइफ की हेल्थी Lifestyle प्लेलिस्ट में आप सभी के लिए लेकर आया है रागी स्प्राउट्स के कुछ महत्वपूर्ण फायदे, साथ ही जानेंगे रागी को किस तरह स्प्राउट करना है। एक, अमीनो एसिड से भरपूर है। रागी में कई महत्वपूर्ण अमीनो एसिड पाए जाते हैं, जो इसे उच्च गुणवत्ता वाले प्रोटीन का एक प्रभावी स्रोत बनाते हैं। ये त्वचा और बालों के स्वास्थ्य को पुनर्जीवित करने के लिए मेथियोनिन, एक सल्फर आधारित अमीनो एसिड, वेलिन और आइसोल्यूसीन प्रदान करता है, जो मसल्स टिश्यू की मरम्मत करता है। वहीं थ्रेनिन दांतों और इनेमल के उचित गठन को सक्षम करने और मुंह को मसूड़ों की बीमारी से बचाने में मदद करता है। दो, ग्लूटेन फ्री डाइट है। बहुत से युवा वयस्क और वृद्ध लोग गेहूं जैसे अनाज में मौजूद ग्लूटेन प्रोटीन के प्रति सेंसिटिव हो जाते हैं, जो दुर्भाग्य से भारतीय व्यंजनों में एक नियमित कंपाउंड है। रागी ऑर्गेनिक रूप से ग्लूटेन फ्री होता है। इसे चपाती, डोसा और मिठाई बनाने के लिए आसानी से गेहूं के स्थान पर इस्तेमाल किया जा सकता है। अक्सर सीलिएक Disease के मरीजों के लिए इसकी सिफारिश की जाती है। तीन, ब्लड शुगर को नियंत्रित रखे। रागी तत्काल ऊर्जा के लिए कैलोरी और कार्बोहाइड्रेट में उच्च होता है। इसमें phytates, tannin, polyphenols, plant chemicals भी शामिल हैं, जो पाचन प्रक्रिया को धीमा कर देते हैं। ये डायबिटीज से पीड़ित लोगों में हाई ब्लड शुगर को कम करता है। ये फैक्टर्स इसे डायबिटीज के मरीजों के लिए एक बेहद खास सुपरफूड बना देते हैं। इसके अलावा ये फाइबर का एक बेहतरीन स्रोत है और इसे पचाना भी बेहद आसान होता है। इस प्रकार ये बॉडी में ब्लड शुगर को धीरे धीरे अवशोषित करता है, ताकि ब्लड शुगर अचानक से न बढ़े। चार, अनीमिया की स्थिति में कारगर है। आयरन की कमी से होने वाला अनीमिया हर साल अनगिनत भारतीय पुरुष, महिला और बच्चों को प्रभावित करता है, जिससे अत्यधिक थकान और उत्पादकता का स्तर कम हो जाता है। रागी आयरन का पावर हाउस है, जो उन लोगों के लिए वरदान के रूप में काम करता है, जिनके ब्लड में हीमोग्लोबिन का स्तर कम होता है। इस प्रकार अनीमिया की स्थिति में रागी का सेवन करने की सलाह दी जाती है। पाँच, नर्वस सिस्टम के कार्य को बढ़ावा दे। रागी में अमीनो एसिड ट्रिप्टोफैन का उच्च स्तर पाया जाता है, जो तंत्रिका कार्य को बढ़ाने, मस्तिष्क में मेमोरी सेंटर को सक्रिय करने और दिमाग को आराम देने में मदद करता है। ट्रिप्टोफैन सेरोटोनिन एक न्यूरोट्रांसमीटर के स्तर में संतुलन लाता है। रागी अच्छे मूड को बनाए रखने और अच्छी नींद को बढ़ावा देकर चिंता और अनिद्रा के इलाज में मदद करता है। छह, हृदय स्वास्थ्य को बढ़ावा दे। रागी में कोलेस्ट्रॉल और सोडियम की मात्रा मौजूद नहीं होती, इसलिए रागी के आटे से बने व्यंजनों का सेवन हृदय रोग से पीड़ित लोग सुरक्षित रूप से कर सकते हैं।
इसके अलावा ये डाइटरी फाइबर और विटामिन बी तीन या नियासिन कैसे पोषक तत्वों से भरपूर होता है, जो एचडीएल स्तर को बढ़ाने और खराब एलडीएल स्तर को कम करने में मदद करते हैं। ये हॉट आर्टरीज में प्लाक और फैट जमा होने से बचाता है, वहीं हृदय की मांसपेशियों के कार्य को आसान बना देता है, जिससे हृदय स्वास्थ्य में सुधार देखने को मिल सकता है। सात, प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग में कारगर है। रात भर रागी के दानों को अंकुरित होने दें और अगली सुबह इनका सेवन करने से प्रेग्नेंट और ब्रेस्ट फीडिंग मदर्स के स्वास्थ्य को बड़े पैमाने पर लाभ प्राप्त हो सकता है। रागी में आयरन और कैल्शियम का एक बेहतरीन स्रोत है। ये दूध उत्पादन को प्रोत्साहित करने और गर्भवती महिलाओं और यंग मदर्स में हार्मोनल एक्टिविटीज को संतुलित करने के लिए बेहद कारगर माना जाता है। अब जानिए रागी को कैसे करना है स्प्राउट। सबसे पहले रागी के दानों को अच्छी तरह से साफ कर लें, फिर इन्हें रात भर के लिए पानी में भिगोकर छोड़ दें। अगली सुबह कॉटन के कपड़े में रागी को डालकर पानी को निकाल दें। अब कपड़े में गांठ बांधें और फिर इसे किसी कंटेनर में पैक करके दो दिनों के लिए रख दें। दो दिन बाद जब आप कपड़ा खोलेंगे तो आपकी रागी स्प्राउट्स हो चुकी होगी। अब आप अपने Sprouted Ragi को एंजॉय करें। अब ये जाने लीजिए बच्चों को कैसे देना है रागी स्प्राउट्स। बच्चों की डाइट में Sprouted Ragi को शामिल करना है तो इन्हें सबसे पहले पाउडर के फॉर्म में बदलना होगा, जिसके लिए आपको ऊपर बताए गए प्रक्रिया को फॉलो करते हुए रागी को स्प्राउट कर लेना है। उसके बाद इन्हें अच्छी तरह से सन ड्राई करना है। जब ये पूरी तरह से सूख जाए तो फिर उन्हें ग्राइंडिंग जार में डालकर अच्छी तरह से ग्राइंड करते हुए एक दरदरा पाउडर बना लें। अब आप इस पाउडर में दूध और ड्राई फ्रूट्स का पाउडर या मखाना पाउडर डालकर सभी को एक साथ मिलाकर अपने बच्चों को फीड कर सकती हैं। तो दोस्तों, उम्मीद है हमारा ये वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा। तो हमारे वीडियो को एक लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं और एक नए वीडियो के साथ। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए और हमारे चैनल प्रो लाइफ को देखते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम।